हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अक्टूबर मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में अक्टूबर मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अक्टूबर मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अक्टूबर मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखेंगे October 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द लवर्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में बहुत एक प्यार मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस तो कर रहे हैं, लेकिन या तो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं या फिर ओवर एक्सप्रेस कर रहे हैं, और ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि एक डिस्टेंस अपनी तरफ से आप बना रहे हैं। अब देखिए ये अनइंटेंशनली भी हो सकता है, यानी कि आप अवेयर नहीं हैं और you know कुछ चीज़ें हैं जो आपको बॉदर कर रही हैं, इसकी वजह से आपकी तरफ से एक डिस्टेंस आ रहा है। और कुछ Aries के लिए हो सकता है इंटेंशनली आप ये दूरी बना रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि जो भी पल आपने उनके साथ बिताए या फिर you know अभी भी आप बिता रहे हैं, जब भी, भी आप उनके साथ नहीं होते हैं आप उनको बहुत मिस करते हैं, आपको उनकी बहुत याद आती है। यहाँ पर देखिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड पास्ट की बात करता है, तो पास्ट के पल, पास्ट के मोमेंट्स आपको ज़्यादा याद आ रहे हैं। वो करंट Partner के साथ हो सकते हैं या फिर एक्स के साथ भी हो सकते हैं, अगर आपका पास्ट में Relationship रहा या फिर पास्ट की कोई बात आपको तंग कर रही है, परेशान कर रही है। और यहाँ पे देखिए अनअप्रिशिएटेड का कार्ड कहता है मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner ना आपको अप्रिशिएट ही नहीं करते, जो भी आप कर लें, जो भी आप उनको कह लें, आप आउट ऑफ द वे जाके भी उनके लिए कोई चीज़ करें या ना करें, मतलब वो अप्रिशिएट नहीं करते, वो आपके एफर्ट्स को या फिर जो भी आप कह रहे हैं अच्छा उनके लिए कर रहे हैं उसको रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। एंड यहाँ पे गैस लाइटिंग का कार्ड देखिए एक दो चीज़ें कहता है, या तो उनकी तरफ से आपको गैस लाइटिंग वाली एनर्जीज महसूस हो रही हैं, वो साइकोलॉजिकल लेवल पे आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, यानी कि you know बहुत ही एक कोल्ड वॉर टाइप्स की एनर्जीज होती है ना, जहाँ पे हम अपफ्रंट होके तो कुछ नहीं कह रहे, बट इस तरीके की कॉन्वर्सेशन है जिससे कि आप थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, आपका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो रहा है या टूट रहा है, या फिर देखिए आपकी भी अनइंटेंशनली या इंटेंशनली ऐसी एनर्जीज Partner के लिए रह सकती हैं। एंड कहीं देखिए एंड अक्टूबर के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है आप या तो बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर ऐसा करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और वाइब्स का कार्ड कहता है आप अपने Partner को अच्छे से समझ रहे हैं, आपको जो भी वो कह रहे हैं, कर रहे हैं, उसके अंडरलाइन मीनिंग समझ में आ रहे हैं, आप उनकी वाइब कैच कर रहे हैं और उसी के ही बेसिस पे आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है द हाई प्रीस्टेस रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अक्टूबर स्टार्टिंग में हो सकता है कि आपके Partner थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे थे, बैक सीट ले रहे थे, उतने एफर्ट्स नहीं ले रहे थे और कहीं इसी एनर्जी में से वो खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं या फिर निकाल रहे हैं, क्योंकि मिड अक्टूबर के लिए यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, तो मुझे ज़्यादा दिख रहा है कि मिड अक्टूबर तक वो इन एनर्जीज से खुद को बाहर निकाल लेंगे। फिर से क्लियर कर दूँ, पीछे हो सकता है कि वो इतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, विड्रॉ कर रहे थे और कोई चीज़ भी आपसे छुपा रहे थे। आपको you know महसूस हुआ होगा कि वो ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन कर रहे हैं। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उनके इंटेंशंस, मोटिव्स बहुत नेगेटिव थे, इक्का दुक्का के लिए हो सकता है, ओवरऑल के लिए यहाँ पे ये कार्ड सिंपली ये कहते हैं कि वो ना कोई चीज़ आपसे छुपा रहे थे, खुल के अपनी फीलिंग्स, इमोशंस नहीं एक्सप्रेस कर रहे थे। एंड अगेन ये कोई भी चीज़ हो सकती है, कुछ Aries के Partner के लिए हो सकता है आपके लिए बहुत लव, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे थे लेकिन आपको एक्सप्रेस नहीं कर रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है कि बिल्कुल भी प्यार मोहब्बत नहीं महसूस कर रहे थे और ये भी आपको बता नहीं रहे थे। एंड यहाँ पर थर्स्टी का कार्ड कहता है ज़्यादा इस चीज़ के चांसेस हैं कि बहुत आपको मिस कर रहे थे, बहुत उनके मन में लव, प्यार, मोहब्बत है लेकिन बता नहीं रहे थे और कहीं मिड अक्टूबर में वो अपने इसी शेल में से, अपनी इसी एनर्जीज में से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। उनको इस Relationship पे और you know आप दोनों के ऊपर, खुद के ऊपर, आपके ऊपर बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस आता हुआ दिख रहा है और इसी कॉन्फिडेंस के बेसिस पे वो इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, वो इस Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है जो भी चीज़ को उन्होंने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था, जैसे कि हमने देखा स्टार्टिंग के कार्ड्स में कि कोई चीज़ आपसे छुपा रहे हैं, बता नहीं रहे हैं, कहीं बहुत अपने मन में किसी चीज़ को पकड़ कर बैठे हैं, अदरवाइज़ भी कोई चीज़ you know नहीं आपको बता रहे हैं, तो एंड अक्टूबर में कहीं वो लेट गो करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि जिस भी चीज़ को उन्होंने बहुत टाइटली होल्ड ऑन किया हुआ था उसको लेट गो कर रहे हैं। और यहाँ पे बेगिंग का कार्ड कहता है या तो लिटरली आपको कन्विंस कर रहे हैं या you know beg कर रहे हैं इस Relationship में रहने के लिए, इस Relationship में चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए, या फिर मन ही मन के लिए उनकी ऐसी एनर्जीज हैं वो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। बट यहाँ पर अगर मैं फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड देखूँ तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा ओपन अप होते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा अगर पीछे बहुत क्लोज्ड थे किसी आइडिया के लिए, किसी चीज़ को लेकर या किसी भी अगेन मैं कहूँगी चीज़ को लेकर, तो कहीं एंड अक्टूबर में ओपन अप होते हुए दिख रहे हैं और बेगिंग का कार्ड कह रहा है लिटरली बेग कर रहे हैं, नहीं तो आपको उनकी बॉडी लैंग्वेज से, उनके you know indirect communication से पता लग सकता है कि वो बहुत ज़्यादा इस Relationship में रहना चाह रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर स्टार्टिंग बहुत ग्रेट नहीं जाती हुई दिख रही है। यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चलना चाह रहे हैं, या फिर कोशिश कर रहे हैं नहीं चल पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए फॉल्स प्रोमिसेस का कार्ड कहता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने झूठे वादे करे, फॉल्स प्रॉमिस किया और ये चीज़ कहीं बॉदर कर रही है और इसी की वजह से हो सकता है कि ट्रस्ट इश्यूज हैं आप दोनों के बीच में, आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन पे विश्वास नहीं कर पा रहे हैं, ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए कुछ Aries और उनके Partner के लिए बहुत छोटी-छोटी सी माइनर बातें होंगी, इक्का दुक्का के लिए कोई बड़ी बात भी हो सकती है, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी बातें भी ना हमारे मन में इतना ज़्यादा बैठ जाती हैं कि हम उनको let go नहीं कर पाते हैं और फिर वो एक ट्रस्ट, वो एक विश्वास नहीं आ पाता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और हो सकता है कि आप दोनों ही कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे एक दूसरे के साथ सेटल डाउन होना चाहते हैं, कहीं you know एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी इस Relationship में चाहते हैं, लेकिन ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, ट्रस्ट इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। और इसके बावजूद भी देखिए मिड अक्टूबर काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है या तो आप दोनों ट्रैवल कर रहे हैं एक साथ, या ट्रैवल की कोई प्लानिंग बना रहे हैं, वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं या वेकेशन प्लान कर रहे हैं। और टॉकिंग फेज का कार्ड कहता है आप लोगों के बीच में काफ़ी कम्युनिकेशन होता हुआ दिख रहा है, बातचीत हो रही है, एक दूसरे से इंटरैक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे से मिल रहे हैं, एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं। तो मिड अक्टूबर काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। या फिर देखिए अक्टूबर मंथ का कोई भी एक फेज़ हो सकता है, कोई भी एक पीरियड हो सकता है। ये जनरल रीडिंग है तो बहुत you know fixated होकर टाइमिंग पे मैं जोर नहीं दूंगी कि मिड अक्टूबर ही होगा, बट यस अक्टूबर मंथ में कुछ टाइम ऐसा रह सकता है जहाँ पे बहुत एक टुगेदरनेस है, बहुत ज़्यादा कंपेनियनशिप है, आप दोनों खुल के एक दूसरे से बात कर रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, दिल की बातें शेयर कर रहे हैं और बहुत मिल भी रहे हैं एक दूसरे से। फिर से कहूँगी वेकेशन प्लान कर रहे हैं, वेकेशन पे जा रहे हैं, लेकिन एंड अक्टूबर में कोई भी रीज़न हो सकता है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद एक दूसरे से इतना कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं और एक you know block वाली एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर सकते हैं। अब देखिए आपकी तरफ से ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि आपके Partner तो ओपन अप काफ़ी ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं। और कभी-कभी देखिए सर्कमस्टांसेस भी ऐसे हो जाते हैं जहाँ पे हम वाकई में अपने Partner से मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, लेकिन नहीं कर पाते हैं। किसी चीज़ में वो इतने ऑक्यूपाइड होते हैं, हम इतने ऑक्यूपाइड होते हैं और इसी वजह से या कोई और रीज़न भी हो सकता है, आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई जो अटेंशन सामने वाला देता है वो अटेंशन नहीं दे रहे हैं, वो एक जो लव केयर सामने वाला दिखाता है या you know उनकी तरफ से होती है वो नहीं है, तो कहीं ना कहीं एक रिजेक्शन और अकेलेपन वाली एनर्जीज हैं। अब देखिए ये पॉजिटिव भी हो सकता है, वरना इसे पॉजिटिव मतलब इसके पीछे कोई ऐसे गंदे इंटेंशंस नहीं है। और देखिए डीपर लेवल के लिए लव बॉम्बिंग का भी कार्ड है, तो मुझे ज़्यादा दिख रहा है सर्कमस्टांसेस सिचुएशन की वजह से आप लोग इतना नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं, क्योंकि लव बॉम्बिंग डीपर लेवल के लिए और ख़ास कर देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स के नीचे है और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत ज़बरदस्त प्यार रहता हुआ दिख रहा है, फीलिंग्स इमोशंस रहती हुई दिख रही हैं। एंड यस, एंड अक्टूबर में थोड़ा सा नहीं मिल पा रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं फॉर व्हाट एवर रीज़न, उतनी केयर अटेंशन सामने वाले को नहीं दे पा रहे हैं या सामने वाले से नहीं मिल रही है, या आपको ऐसे लग रहा है कि सामने वाला यानी कि आपके Partner आपको इतना अपनी एक्टिविटीज़ में अपनी चीज़ों में इंक्लूड नहीं कर रहे हैं या आप उनको इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है या तो आप उनको ब्लॉक कर रहे हैं या वो आपको ब्लॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, या अदरवाइज़ ही you know एक डिसकनेक्ट, एक डिस्टेंस महसूस कर रहे हैं। देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये कार्ड सिर्फ और सिर्फ अक्टूबर एंड के लिए बता रहा है, तो उस टाइम पे ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं और नया मंथ आएगा तो हम फिर से देखेंगे कि क्या एनर्जीज हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए अक्टूबर एंड इतना ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है। तो ये था Aries आप लोगों के लिए अक्टूबर 2024 की लव Tarot रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।